Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक ऐसे बैंक के स्टॉक की जिसमें कभी भी बड़ा धमाका हो सकता है। HDFC BANK छोड़ो, इस स्टॉक को देखो, क्योंकि HDFC BANK जैसे स्टॉक ऑलरेडी अपने ऑल टाइम हाई को टच कर चुके हैं और नए हाई बना रहे हैं। लेकिन जब इस स्टॉक को देखोगे आप, पोटेंशियल बहुत ज़बरदस्त, टारगेट 2000, पैसा डबल, और जब भागेगा तो पकड़ में नहीं आएगा क्योंकि जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा होगी। तो चलिए देखते हैं, समझते हैं रिस्क कितना है वो उसको भी देखेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और अगर आप प्राइस एक्शन सीखना चाहते हो तो ज्वाइन कीजिए मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अब मैं सीधे आपको लेके चल रहा हूँ स्टॉक की तरफ। ये देखिए अब आप HDFC BANK, जैसा कि मैंने कहा कि भाई इस गिरावट के बाद ऑल टाइम हाई जो इसका था 1303, उसको क्रॉस करके और तेजी नई बुलंदियों पे पहुंच गया और 1643 का इसने नया हाई इसके अराउंड बनाया। उसके बाद अब देखिए, अब आपको गया ये तो बहुत ही अब करेक्शन की उम्मीद होती है क्योंकि इतनी बड़ी रैली आई है HDFC BANK के शेयर में। आप खुद देख सकते हो कि ये रैली जब आई है इतनी बड़ी, ऑलमोस्ट मैं कहूँगा कहाँ से आपके पैसे को देखिए 700-800 रुपये के लेवल से 1600 रुपये के लेवल तक ही गया है। अब करेक्शन की उम्मीद ज़रूर होती है। अगर मैं इसी इम्पल्स को नापूँ HDFC BANK को, और अगर मैं कहूँ कि भैया जो करेक्शन है वो थोड़ा और डीप यहाँ पर आती है तो एटलीस्ट 1200 नहीं तो एटलीस्ट 1300 तक तो ये करेक्शन आना चाहिए। क्योंकि ये 1300 क्यों? क्योंकि ये प्रायर रेजिस्टेंस जो है और जो कि सपोर्ट का काम कर सकता है, और फिबोनाची में भी thirty hundred thirty eight percentage के आसपास जो है 1300 का लेवल दिखा रहा है। लेकिन यहाँ पे हम HDFC BANK की बात नहीं कर रहे क्योंकि ये तो ऑलरेडी इतना जंप कर चुका है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इंडसइंड बैंक लिमिटेड की, 78,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, 1000 का प्राइस। अब इसके स्टॉक को जब आप तसल्ली से देखोगे तो आपको लगेगा भैया यहाँ बहुत पोटेंशियल है, क्या इस पोटेंशियल को पार कर पाएगा इंडसइंड बैंक? अब देखते हैं, देखिए मंथली चार्ट पे चलते हैं, समझने की कोशिश करते हैं क्या कुछ यहाँ पे हो रहा है। देखिए जहाँ पे अभी इसका ऑल टाइम हाई कितना है, 2000 के लेवल, और अभी ये कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, 1000 के लेवल में। जब गिरावट आई थी तो इस बैंक के स्टॉक में बहुत बड़ा पेन का सिचुएशन आया था और 2000 रुपये का शेयर 200 रुपये के लेवल पे मिलने लग गया था। सोचिए 2000 रुपये का शेयर 200 रुपये में मिलने लग गया था। और अब रिकवरी बिल्कुल चल रही है, लेकिन रिकवरी के साथ साथ मैं यहाँ पे जो लर्निंग पॉइंट्स है वो आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूँगा। इस हाई पॉइंट को ज़रा देखिए, इस हाई पॉइंट को देखिए, इस हाई पॉइंट को देखिए, ये क्या है देखिए, ये जो मैं कहूँगा लोअर हाइज बनते गए हैं ना, इसमें अगर आप तसल्ली से देखो समझो तो आपको दिखेगा भैया ये वॉल्यूम देख रहे हो आप, ये ये पूरी की पूरी इम्पल्स का, उसके बाद जंप आता है, उस जंप में वॉल्यूम ख़त्म हो जाता है। फिर जब गिरावट आती है देखिए उस गिरावट में वॉल्यूम बढ़ जाता है, लोअर जो लो, फिर जंप आता है इन कंपैरिजन टू, मैं कहूँगा ये बड़ी टावर के कंपैरिजन में इसमें वॉल्यूम गिर जाता है। फिर देखिए क्या हाल होता है, पेन ही पेन। अब वापसी हुई है, वापसी में अगर देखोगे तो खूब एक्युमुलेशन इन एरियाज में हुआ, चीज़ें बढ़ती जा रही है, लेकिन अभी रिसेंट मंथ में जो करेक्शन आई ना वो काफ़ी इंप्रेसिव है। अब अगर ये करेक्शन यहाँ से पार होती है तो फिर आपके लिए तैयारी माहौल बन रहा है। ये रिजेक्शन कैंडल देखिए, मतलब प्राइस ने गिरने की कोशिश करी, लेकिन इस इनडिसीजन वाली रिजेक्शन कैंडल ने कहा कि भैया नहीं, हम जाएंगे ऊपर। और अभी देखिए उसके बाद फिर अगली कैंडल, फॉलो अप कैंडल, अब ये सिचुएशन जो बन रही है, करंट प्राइस जो है ये जॉइंट हाई को क्रॉस करता हुआ नजर आ रहा है। तो मतलब ये लेवल पार होते ही फिर बनेगा हमारा 1600 एरिया, 1800 और 2000, ये तीन एरिया, ये तीन एरिया है, ये स्टॉक इनको हिट करने की कोशिश कर सकता है। और साथ के साथ हिट करने के साथ साथ मैं ये कहूँगा कि इन बिटवीन आपको करेक्शन, इंपल्स, करेक्शन इस तरीके से सीरीज देखने को मिल सकती है। तो ये तीन एरिया ध्यान में है। और आपका अगर मंथली के हिसाब से चल रहे हो तो डीप स्टॉप लॉसेज जो है वो 800 के लेवल के आसपास, लेकिन और इम्प्रोवाइज यहाँ पे कर सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम में जाके समझ के। अब ये मंथली का चार्ट था, अब मंथली के बाद मैं आपको लेके चलता हूँ वीकली पे, उसमें थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं क्या सिचुएशन बन रही है। अगर मैं वीकली के चार्ट को यहाँ पे देखूँ, बुलिश क्रॉस बना है, उसके बाद की पहली करेक्शन आई है, करेक्शन के बाद देखिए गैप डाउन हुआ, उसके बाद ज़बरदस्त कैंडल ने इस गैप को नकार दिया। और ये जो लेवल है 1100 का, देखिए ये इसका क्या है, ब्रेकआउट लेवल। ब्रेकआउट लेवल के बाद जो मैं ये कैंडल देखी, काफ़ी इंप्रेसिव कैंडल थी, लेकिन उसके बाद कंसोलिडेशन चल रही है। तो ये जो लास्ट टू लास्ट वीक की कैंडल है ना, जो आपको इस तरीके से बिल्कुल सेंटर कैंडल है दोनों के बीच की, इसका हाई क्रॉस हो जाए और डेली पे इसके हाई के ऊपर क्लोज मिल जाए आपको तो मज़ा आने वाला है और आप ये धमाका आपका स्विंग जो है वो स्टार्ट होने वाली है। अब साथ के साथ स्टॉप लॉस, जैसे मैंने आपको कहा ना मंथली पर 800 भैया ये तो बहुत दूर हो जाएगा स्टॉप लॉस, इतना बड़ा रिस्क कौन लेगा, तो इम्प्रोवाइज करना पड़ेगा। तो इम्प्रोवाइज करने के लिए ये है नाइन सिक्सटीज़ के आसपास का ये स्टॉप लॉस आपका बैठता है वीकली के हिसाब से। अब इसको डेली में जाके और इम्प्रोवाइज कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं समझने की। अब छोटे टाइम फ्रेम में जाएंगे, लेकिन अगर आप देखो यहाँ पे तसल्ली से ये मूव आता है, ये मूव आता है तो फिर आपके पास सीधे सीधे ये है, ये 200 SMA की लाइन वीकली पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर सकती है और ये प्राइसेस को थोड़ा सा डाउन लाने की कोशिश यहाँ पे हो सकती है। डाउन मतलब ये प्रीवियस हाई जो है फिर वापस सपोर्ट का काम कर सकता है। तो आने वाले कुछ वीक्स मैं कहूँगा बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाले हैं। देखिए ये जिस तरीके से मैं आपको चीज़ों को बताता हूँ तो ये पूरी प्रोसेस मैं कहूँगा एक प्रोसेस के हिसाब से, और चीज़ें इस प्रोसेस में क्या होता है, सबसे पहली आपकी जो क्राइटेरिया होता है वो होता है आपकी कैपिटल को बचाने का। इस पूरे उसमें अभी अगर आप देखो मैं यहाँ से लेके यहाँ तक ये मूवमेंट जरूर हुआ है, लेकिन मुझे कहीं वॉल्यूम नहीं दिखा है।
मुझे इस तरीके से पॉजिटिव बड़े वॉल्यूम नहीं दिखे हैं। तो इसका मतलब अगर ये करेक्शन रिजॉल्व होती है और वॉल्यूम बनता है तो फिर वो बहुत बड़ा वॉल्यूम होगा जो अपने आप में 200-300 पॉइंट का मूव हो सकता है। तो वो सीधे वो सीधे यहाँ से हज़ार के लेवल से सीधे 1300 के लेवल को, 1100 के लेवल से सीधे 1300 के इन लेवल्स को हिट कर सकता है। इतना बड़ा मूव वो हो सकता है। तो इसीलिए क्योंकि अब तक पूरी करेक्शन ये जो चल रही है, थोड़ा बहुत जंप आया है, तो वॉल्यूम नेग्लिजिबल रहा है। तो देखिए आने वाले कुछ वॉल्यूम के टावर जो इससे ऊपर के होंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और वो वॉल्यूम जैसी दिखेगा ना उसके बाद आप तो अभी से इसको समझने लग गए, ट्रैक करने लग गए, लेकिन जब वॉल्यूम दिखेगा तो बहुत सारे लोग इसमें और इंटरेस्टेड आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन इसके पॉजिटिव जाने के लिए बैंक निफ्टी का पॉजिटिव जाना जरूरी है। थोड़ा बहुत बैंक निफ्टी पॉजिटिव वहाँ पर जाएगा, जिस तरीके से बैंक निफ्टी में अगर आप आवरली चार्ट में देखोगे अभी वो आपको डाउन साइड का ट्रेंड दिख रहा है, वो रिवर्सल होते ही अगर डाउन आवरली में एक हायर हाई हायर लो की सीरीज बनती हुई दिख जाएगी तो आप कहोगे भैया ये बहुत तेज भागने वाला है यहाँ से। ये जब बहुत तेज भागेगा तो रिस्क आपके पास कितना है आपको ऑलरेडी पता है, 960 के अराउंड का स्टॉप लॉस। इससे नीचे जाएगा तो मतलब अभी नहीं, अभी ये टाइम लेने वाला है, थोड़ा बहुत और टाइम ले सकता है। चलते हैं डेली पे समझने की कोशिश करते हैं। ये आपका डेली चार्ट है। डेली चार्ट में अगर मैं देखूँ तो करेक्शन तो बहुत ही ज़बरदस्त 1120 के लेवल से आई और इस करेक्शन को अगर आप देखो तसल्ली से, देखिए कहाँ तक ये गई करेक्शन, बहुत सारे गैप्स क्रिएट हुए। ये देखिए गैप अप गैप डाउन, इन इस एरिया को अगर आप देखोगे तो क्या गैप ही गैप, देखिए gap down gap up, gap down gap up, और ये बिल्कुल बेस का फॉर्मेशन, सेंटर फॉर्मेशन, तेजी करेक्शन, तेजी फ्लैट करेक्शन, जैसा कि हम देख पा रहे हैं। और ये करेक्शन जो है वो बुलिश क्रॉस के बाद है, इसीलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और रडार हमारे में, रडार में ये स्टॉक आया है तो आने वाले मूव को अगर आप देखोगे डेली पे 1120 के आसपास जाके फिर अगर छोटी कंसोलिडेशन करेक्शन या फिर पुल बैक मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। फिर तो 1300 पे बैठा हुआ है, 200 वीक्स का सिंपल मूविंग एवरेज। तो ओवरऑल स्ट्रक्चर को आपने देखा, समझा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ये एरियाज को अगर आप देखोगे तसल्ली से तो बहुत, ये देखिए बिल्कुल गैप डाउन, ये गैप डाउन फिर गैप अप, बिल्कुल जॉइंट कैंडल, ये देखिए गैप्स। तो जहाँ पे ये एरिया जो है ये मान के चलिए एक, एक डिमांड जोन रहा है पिछले कुछ टाइम से, जहाँ पे बायर बैठा हुआ है। ये देखिए अब आप बायर इस एरिया में आते ही खरीद ले रहा है माल को, और फिलहाल देखते हैं क्या इस एरिया में जाके बेचेगा या फिर यहाँ पे और ज़बरदस्त मोमेंटम मिलेगा और स्टॉक जाएगा बिल्कुल 1600 2000 के टारगेट को हिट करता हुआ। बट ओवरऑल सिचुएशन आपने ये देखी, लेकिन मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट आपके साथ शेयर करना चाहूँगा और वो पॉइंट्स अगर आप देखोगे तसल्ली से, मैं कहूँगा जैसे ये लेवल है हमारे पास, ये दोनों पीक बन रहे थे, तो पीक पे आपको अगर चीज़ें देखनी हो ना तो आपको जैसे आरएसआई पे, ये मैं जो डेट निकाल के देखता हूँ, आरएसआई पे क्या होता है जनरली डाइवर्जेंस आपको देखने को मिलता है। ऐसे पीक्स पे आपको डाइवर्जेंस देखने को मिलता है और वहाँ पे आपको लगता है कि हाँ चीज़ें आपके मतलब लोअर हाई ये बनाएगा कि भाई ये डबल टॉप है। डबल टॉप में प्राइस क्या होता है, इक्वल होता है। देखिए प्राइस इस तरीके से, प्राइस का जो पॉइंट होगा वो दोनों का ऑलमोस्ट सिमिलर प्राइस का पॉइंट होगा इस तरीके से। लेकिन आरएसआई आपको जो सिचुएशन दिखाएगा वो कहेगा नहीं भैया हम कमज़ोर हैं। तो इसीलिए डबल टॉप को देखते हो तो डाइवर्जेंसेस आरएसआई के आपके काम आते हैं वहाँ पे कि भाई चीज़ें गलत हो रही हैं। और चाहे वो ट्रिपल टॉप हो, वहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो आरएसआई डाइवर्जेंस होता हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। तो एक और इंपॉर्टेंट फिल्टर आपके पास आ गया डाइवर्जेंस का। तो चलिए ये अपडेट था इंडसइंड बैंक की, हमने यहाँ पे बात करी और फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और साथ के साथ इसमें रिस्क मैनेजमेंट जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी होती है उसको कभी इग्नोर ना करें। क्यों? जैसे अभी हम क्या करें, वीकली की स्विंग तैयार होगी जब जॉइंट का हाई क्रॉस होगा, जो कि क्या लेवल है 1034, 1030 से ऊपर का ही ये लेवल है, इससे ऊपर का क्लोज मतलब ये मोमेंटम स्टार्ट। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और प्राइस एक्शन सीखने के लिए मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.